देखिए, आज सुबह सुबह बिहार की सियासत से एक बड़ी दुखद घटना सामने आई है, जहां पूर्णिया के निर्दलीय सांसद pappu yadav के पिता का निधन हो गया। देखिए, तिरासी साल के उम्र में उन्होंने पटना के एम्स में अंतिम सांसें ली है और इसकी जानकारी खुद राजेश रंजन उर्फ pappu yadav, जो निर्दलीय पूर्णिया के सांसद हैं, उन्होंने अपने सोशल मीडिया पर इसकी जानकारी दी। उसके बाद लगातार pappu yadav के समर्थक और जो चाहने वाले हैं वह शोक जता रहे हैं। देखिए, pappu yadav ने दुख भरी पोस्ट उन्होंने शेयर किया। उन्होंने लिखा कि हमारे पापा अब इस दुनिया में नहीं रहे, जैसे हमारा दुनिया ही उजड़ गया। देखिए, pappu yadav के इस तरीके की पोस्ट के बाद बिहार के सियासत के साथ-साथ देश भर में भी चर्चा हो रही है। pappu yadav के जितने समर्थक हैं, वह pappu yadav जो बिहार में तमाम गरीब परिवारों में कोई भी घटना हो जाए तो pappu yadav वहां पहुंचकर परिवार का आंसू पोंछते हैं। लेकिन आज खुद निर्दलीय सांसद pappu yadav के ऊपर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा है। देखिए, सर पर से पिता का साया pappu yadav का उठ चुका है। तिरासी साल के उम्र में उनके पिता चंद्र नारायण यादव ने पटना के एम्स में अंतिम सांसें ली है। देखिए, लंबे समय से बीमार चल रहे थे और सबसे पहले पूर्णिया के प्राइवेट अस्पताल में भर्ती कराया गया, लेकिन तबीयत में कोई खास सुधार नहीं होने के कारण पटना के एम्स में pappu yadav ने अपने पिता का पिता को एडमिट कराया। उसके बाद pappu yadav लगातार मुलाकात करने जा रहे थे। pappu yadav अपने पिता को कितना प्यार करते थे, यह सोशल मीडिया पर देखकर पता चलता था कि pappu yadav लगातार अपने पिता की हेल्थ के बारे में, स्वास्थ्य के बारे में जानकारी लेने पटना के एम्स पहुंचते थे। लेकिन अब उनके पिता यानी कि सांसद pappu yadav के पिता इस दुनिया में नहीं रहे। उन्होंने इस दुनिया को अलविदा कह दिया। तिरासी साल के उम्र में पटना के एम्स में उन्होंने अंतिम सांसें ली है। देखिए, pappu yadav के समर्थक लगातार शोक जता रहे हैं। जिस तरीके से pappu yadav के ऊपर दुखों का पहाड़ टूटा है, तो बिहार की जनता लिख रही है कि पप्पू जी आप चिंता मत कीजिए, हम सब आपके साथ हैं। देखिए, वह pappu yadav जो बिहार में कहीं भी कोई घटना हो तो pappu yadav सबसे पहले मसीहा बनकर पहुंच जाते हैं। और आज पप्पू, pappu yadav के ऊपर जब दुखों का पहाड़ टूटा है तो पूरा बिहार pappu yadav के साथ खड़ा है। लगातार अपडेट दे रहे हैं। आप Bihar Ek Soch के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर हमें देख रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।